जारखंड में पिछले 48 घंटे से लगातार बारिश की वजह से राजुमें जनजीवन अस्त वेस्त हो गया है। इस बारिश में शिप्पुरी महले का हाल सबसे ज़्यादा बेहाल हो गया है। बड़ा दुरगटना होगा इसको कोई बोल नहीं सकते हैं। लेकिन क्या बोलेगा कोई इसने परसासन सुनता है नगर सिवक सुनता है कि हां इसके ध्यान दिया जाए। पब्लिक को थोड़ा परेशानी इतना परेशानी हो रहा है। कितना पानी है इसमें। बहुत पानी है कहेंगे तो कम से कम नहीं तो पांच फिक पानी है पांच फिक चार फिक तीन फिक जो जैसा है। पानी की स्वीट इतना है कि पादमी पाह भी जाएगा। नदी के समान है। क्या नाम हुआ। मेरा नाम सुरेंदर पुसाद हुआ। को गई यहां पर। हमारे सनातन धर्म में एक नदी का उल्लेक है जिसका नाम वैतरणी नदी है। तो उसका पाद करने का मतलग होता है कि जीवन धनय हो जाना। तो यह वही वैतरनी नदी हो जिसे हम पाद कर रहे हैं। अब तो आप हाल देखी रहे हैं। हट उत्यृँ स्वीट का क्या हाल हूँ है। कहां तक पानी है ? कितना पानी है। पानी तो पुरा यहां से पुरा आगे तक लोसीना तक पुरा खराब है और आगे भी कुछ दूर जाने के बाद और भी खराब है तो ऐसी इस्तिति उत्पान होने का कारण क्या समझते हैं कारण बस यही है कि अगरपालिका को ध्यान देना चाहिए था और हम जो नेता से अपेक्षा करते हैं वह पेक्षा पुरा नहीं हुई नाली का प्रबंद नहीं हो पाया है लिकिन यह जो रोड बीच में कुड़ाया था उसा पुरा नहीं हुए क्या नाम है आधिस गूरु आइस्तिती उद्रे शुपूरी के स्थिती तो बहुत खराब है आप देख सकते हैं कि स्थिती बहुत खराब है पुरा पानी जम हुआ है रास्ते में और नाली का कोई सोर्स नहीं है यहां पे नाली नहीं बन चुका है इसके खारण आदमी को अगे जाने बहुत परिसानी हो रहा है रोज भी तुट चुका है आगे जाकर से रास्तरबन भी देख सकते हैं अगर कोई सार गिलता है राइट भी है तो जानमाल का नुक्सान हो सकता है यहां पे नाली का बनाना बहुत जरूरी है जिला पच्छाशन को सामने आना कितना पानी है कितने दो तक पानी है यह सो कितने दोताक पानी है है किया नावाप का पॉटन हो गए पारज के पार पानी है घररों प्णरे सारह करे जोट रहिए मौसम विभाग की माने तो अभी और दो दिन बारिश से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है हालात को देखते हुए मौसम विभाग ने रेड अलर्ड जारी किया है इधर राजी की अधिकान शी नदियां उफान पर है जलिस्तर बढ़ जाने के कारण कई डैम का फाटक खोल देने से नदियों के किनारे बसे गाउं में बाड का खत्रा उत्पन हो गया है और नदियों के किनारे बसे लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाय जा रहा है हजारी बाग से राजकुमार गरी की रिपोर्ट